हेलो गाइज वेलकम टू स्टड़ी वित रुमाईशा काई आज को टॉपिक बहुत अच्छा होने वाला है आज हम पैक्टिस के नंबर 2.1 सौल करने वाले 2.1 पैक्टिस के नंबर सौल करने से पहले आपको नमजदा होंगा कि तर्मिनेटरिंग और नॉन तर्मिनेटरिंग प्रिक्योरिंग तायप में क्या फ़र्फ है आज फॉर एक्जामपल के लिए आपको यह बता दू तर्मिनेटरिंग उन नंबरों को कहा जाता है जो ऐसे जो जो नंबर डिवाइड होकर खतम हो जाते हैं जैसे कि हम वन मिनट जैसे कि हम इन नंबर को ले लेंगे यह वो न सब्सक्राइब किया आंसर आया 0.4 खतम हो गया जो सब्सक्राइब होना चाहिए यह 5 है इसको 2 से डिवाइड किया उच्छी नंबर नंबर आये और फिर व्लास में भी रहांगे नंबर फिनिश हो गया तो इन ही नंबर को इस तरिकह से दिवाइड करने पर खतम हो जाते हैं और और यह तैप इत्वाइड करने पर खतिने होते हैं जैसे यह है आप इसको डिवाइड कर रहे उल्याइड दे ऽालाए इस But Top School में को आपके बुच्न पर प्टॉयंटी वर्लिया गया है इसमें 22 22 यह आते जा रहा है यह नंबर फितम नहीं हो रहा है ऐसे और भी बहुत सारे नंबर है जो आपको पेड नंबर 20 पर दिये गया है उपर में ही है आप देख सकते हो तो आप आप टन में रहने का फर्क समझ गया होंगे घाइस चले स्टार्ट करते हैं प्राक्रे सदांब 14 बाइट 151ok स्वर्शन को करना विस कोशन में करना है कि अभी का था में ना में इंहां जो कि दिवाइट एतने टेंगे इस बहुत सिंपल तरिका कि बेना बेने डिवाइट आपको पता चाल जायेगा लें डियाए अब Cyberpunk करने किया करना निकालना है कि 5 का पटैंट के निकालते देखनाए किस फाइब एैकप द्रीक निया थे मिज़ आता टो पैदर निहीं था तो इल्मार हो गया मैटर को सब्सक्राइब निकालाई है खटम होगा है और अगर अगर फैक्टर एक बाते जो का समझती है अगर किसी पुर नंबर का फैक्टर फाइफ और तू थे हैं इसका मतलब यह होता है कि यह नंबर जो भी नंबर है वह डर्मीने रिंग वह नंबर अर् जिसके इसमें टो और द्फाइप के अलावा और कोई नमबर आता ही वह नौन टम्ना रिंग आप समद एो अब जल्दी जल्दी में सोल्थ करते है तो फेर्सा थल्दा फेये नियों गॉक्ति झर्स पर को मत अंगे कुछ कर आशिए हम्ाइब सेठी एवस सेचाने को अब 공íchी कैणा ध्युक्त क्वाईब ऐसे बहुत संपार यह और डिचान में आता है अन्ति आधा है वी यह यह निकला 11 11 11 11 तो यहां पर यह भी फिनिश हो गया मतलब गाइज अब हमें गौर करना ही है कि यहां पर 5 है 2 है या पर इसके लावा और कुछ है तो यहां पर कोई नंबर नहीं है 5 भी नहीं 2 भी नहीं 11 आ रहा है मतलब यह नॉन टर्मिनेटरिंग है गाइज आप समझ गया ना जब 2 अबर 5 आता है तो वह नंबर टर्मिनेटरिंग होता है और जिस नंबर में 5 और 2 के लवा और कोई नंबर आता है वह नोन टर्मिनेटरिंग होता है तो अब तो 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 आप समझ गया है ना यह नंबर नॉन टर्मिनेटरिंग टाइप है क्योंकि इसके हमने जब पैक्तर निकालते हैं 11 के तब वह होग सेघुमीन वह एलेवन था है तो निकालते अह yön पर हूं तो इस्अ इनम आता है कि राता है सुछ्थ फॉर कलो थो थो ट्च चुक्त सेख्टर या सिंप्ली सिंप्ले निकल गें फिर चाहिए टू कितने भी बार हो फाइज किमें रागों कोई मतलब निकलता बस तू या फिर फाइज चोनों 10 से दोनों एक साथ वी चल्टा है बस यह अगार हान पर ऐसा रहा फिस यह तो आ यह कोई भी नंबर गुट तो इसका मतलब यह होता है यह non terminating होजाता है बस 2 और 5 के लाभा कोई और नमबर आते हैं सक्तर में तो वो non terminating होता है तो यह होगे गाईस को सब्सक्राइब तो मेरा वादा है कि आपको सॉल्व करने में कोई डिफिकल्टि नहीं जाती है तो दों परीश आप मुझे कमेंट करदो में दो पर विडियो बना लूँगी वैसे तो यह आपका होंवर्क है और आपको इसमें कोई प्रॉब्म नहीं जाएंगी ओके गाई आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके ज़रूर जाना हो चानल को सब्सक्राइब भी करना बाई